दोस्तों आज की एक नई और फ्रेश प्रोसेसर कमपेजिन वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज किस वीडियो में मैं दो ऐसे प्रोसेसर को कंसीडर करने वालों जो अभी न्यू है मार्किट में और उन नए फोल्स में लगी है जैसा कि सैमसंग के गैलेक्सी एट प करने वाला इन दोनों ही फोन को देंगे पावर और आप पावर यूजर के लिए इन दोनों में से कौन सा अच्छा होने वाले सैमसंग का 7885 का प्रोसेसर या अपना वावे का किरिन 970 वाला प्रोसेसर क्योंकि जो कुछ लोगा अगर जो पावर यूजर है उनको सीप्यू जानना रहता है कि अपनी पावर कैसे दिखा पाएंगे तो इसलिए आपको सभी को जानना है इन दोनों प्रोसेस का पाशेंज तो देखो इस वीडियो को और अधार आप सभी देख रहे है चैनल टेक्निकल गाइड और इसमें आती रहती है बहुत ही ऐसे मलजा टेक वीडियो तो अगर आपको अच्छे लगते हैं तो कर लो चैनल को सब्सक्राइब और बढ़ते अभी आगे और देखो इस वीडियो को एंड तो दोस्तों सबसे पहले यह जो दो प्रोसेसर्स है वह यहां पर दोने ब्रैंड अपनी फोन में लगाते कई सप्लाइए नहीं करते हो शायद ना कोई खरीदता भी होगा कैसा लगे के सैमसंग के फोन में हौनर का हुआवे का चिप सेट लगे तो और एक्जिनोस वावे के फोन में हौनर के फोन में लगे तो कैसा अलग हो जाए को ट्राइब भी ना मारे क्योंकि वह अपना भरोसा लगाते हैं अपने खुद के चिप सेट में तो बस दोस्तों सब बाते बंद करते हो और आगे बढ़ते हैं पर हम सबसे पहले प्रोस्टर कंपैर्जन में और यहां पर जो हम लड़ाई कर करवाएंगे हौनर के हौनर क् जैसे ही है किरिन बोल देते हैं सीधा के नाइन सेवेंट और एक्जिनोस 7885 में तो दोस्तों यह जो दोने प्रोसर यह जो एक्जिनोस का वो मिड्रेंज प्रोसर जो और जो 970 वो हाइएंड प्रोसर लाइंड तो कि इसमें कुछ ऐसे फीचर जो इसको हाइएंड बना दे जो सबसे पर जानते हैं किस्की क्ला gone keat इसके जो भी साइस का प्रोसर से और सब्से फेले सूरु वह किलिक्त के 970 ट्यू इसमें दो आपको अपको को मिल जाते में ख्रेच फ्रोसर्टेर को प्रोसेश्र है और बेस्ट है और कॉटक्स सेवेंटित्री और कोट्थी और कोट्स में अब यहाँ पर जो कौर्स डिवाइड है वो चार-चार के सेट में में ब्रोसेशर काउन्ट है यानि जो चार पोट्स के एक लिवेंटी 122.4 GHz पर रन करते है और बाकर के चार को रहे वह रन करते हैं वन पॉइंट गिगाट पर और जो आर्किटेक्ट्चर कोटेक्स का एफ टी थी का और वहीं पर देखा जाए कि कर रहे तो कर रहा है थोड़ा सा अलग ही कर रहा है वह यहाँ पर इसके जितता दो है यह पर यहाँ पर खुट को दिवाइडे यहां पर है 1.60 GHz पर यह तो भाई बहुत जादा डिफरेंस होगा निए छे कोर और दो कोर आपर जो बहुत ही पावरफुल कोर है वह सिफ दो ही है और भी 2.2 GHz पर अगर 2.4 GHz पर होते तो शायद हम यहां पर हजम कर पाते लेकिन अभी तो हजम करना और भी मुश्किल हो र 1.6 GHz पर और सैमसेंग ने अगर वहां पर 2.2 रखा तो कम से कम यह जब बाखी की छे उसको तो फड़ा जाद रखता लेकिन नहीं सेमसेंग को तो यहां जाम ही नहीं होगा उसको नुक्सान होगा तो भाई लेकिन ठीक है भाई सैमसेंग का ब्रैंड उसकी वैल्यू है तो तो यहां पर जैसा कि मैं क्या जो चेक हो रहा है वो रन करते 1.6 पर इसको मैंने वह जो गैलेक्सी 8 वाली वीडियो वह यहां पर आपको कार्स में जहां पर भी कार्स मिलेंगे वह उसमें गैलेक्सी 8 का फुल रिव्यू ए एक छोटी सी छोटी दिल भी मैंने आपको देता है क्योंकि चेक हो रहे हैं पर लेकिन नहीं भाई चिप मैनोफैक्चर हुई है और जो भी है जैसा भी है ऐसा ही है जो भी आपके सामने ही है इस प्रोसर का और दोस्तों अगर हम आगे बढ़ते किरिन 970 का जो प्रोसर्स टेक्नॉलजी वह 16 नानो मीटर की है अब वह आपकी ज्यादा बैटरी से वहीं कि 14 और 16 में दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है अभी प्रोसेसर का साइस इसले बढ़ा होते है कि वहां पर कुछ और यूनिट्स भी लागाने पड़ते है अभी अगर आप इंटेल के प्रोसेसर देख लो तो इंटेल अपना CPU बना देता है 14 न पर मिलेगा अच्छा मिलेगा अच्छा आपको ग्राफिक कार्ड मिल जाए गवी इंटेगरेट क्यूंकि थोड़ी तो जगा होईगी ना जीप्यू यूनिट को लगाने के लिए अभी इंटेल सीप्यू को छोटा गर देता है और वहां पर जीप्यू लगाए नहीं जाता लगेगा नहीं जीप्यू तो कैसा चलेगा इसलिए आपको कुछ इंटेल के एंट्री लेवल सीप्यू में कम साइस तो मिल जाए लेकिन कोई जीप्यू नहीं रहता तो आप सीप्यू से ही आप कैसे मज़ा उठा पाऊगे पूरा वहीं पर अच्छे होते मेरे ख्याल से मै सब्सक्राइब कर दोस्तों 14 डैनो मीटर है और 16 डैनो मीटर है कि रिन का नाइन से मिल जाते वहीं पर आपको कुछ AI के फीचर नहीं मिल जाते अपना जो कि रिन का 970 या पर खुछ से कुछ ना कुछ सीखता रहेगा या के मतसे वहीं पर जो एक्जिनों से कुछ नहीं सब्सक्राइब को बहुत अच्छी परफॉमेंस बड़े मिल जाएगी और यहां पर जो दोनों में आपको ड्यूल चैनल मिल जाते हैं डीडिया 4 के रैम के साथ दोस्तों जो ग्राफिक कार्ड लगा इसमें जीप्यू की यूनिट लगे वहां पर है माली की जी सेवेंटी ग्राफिक्स जीप्यू जो आपको अच्छी खासी परफॉमेंस गेमिंग में बहुत अच्छी परफॉमेंस देगा वहीं पर जो लगा है अपने सैमसंग के एक्जीनोस 7885 के चिपसेट में वहां माली का जी सेवेंटी वन हालाग कि कोई डिफरेंस नहीं है आप पर लेकि इतना भी अगर आपको थोड़ी भी ज्यादा परफॉमेंस मैटर रखते हुए दो कोर एक्ष्ट्रा कोर्टेक्स A73 के बहुत मदद कर सकते हैं और 2.4 गीगाट की मैक्स फिक्रेंसी भी बहुत मदद कर सकती है तो और किरिन में तो आपको AI के कुछ फीचर्स भी मिल जाते ह और जो अपना सैमसंग का एक्षिनो से 7885 उसके क्या स्पेसिफिकेशन से 14 नानो मीटर है एक्षिनोस किरिन है 16 नानो मीटर थोड़े आपको ज्यादा एडवांटेज मिलेगा तो भाई वो किरिन के 970 में होएगा लेकिर अगर आपको किरिन अगर यह आप कोई प्रॉब्लम है तो आपके पास ऑप्षिन बच जाता है सैमसंग के गैलेक्सी एट प्लस के पास जाने के लिए तो अगर आपको सैमसंग का फोन जिसमें लगा यह एक्षिनोस का 7885 चिपसेट तो आप ले सकते हो डरने की कोई बात नहीं है मैं यह नहीं बोल रहा है वैसा कूछ नहीं दोस्तों यहां पर चिपसेट अच्छा है एक्जिनोस का लेकिन मैं बस यह कहना चाहता हुआँ जो जहाता है और आप फेभरेट ब्रैंड यह कोई जोड़त नहीं है क्योंकि होद्ध पाया अगर आप सैमसंग का फोन चोड़ रहे हो तो क्योंकि Galaxy 8 में भी बहुत अच्छे फीचर तो भाई आप Galaxy 8 Plus की उस वीडियो देख लो कार्स में ऐसा आपको आपको फुल डिटेल मिल जाएगी और फुल रिव्यू भी मिल जाएगा तो बस दोस्तों आपको पसंद आए अगर आपको पसंद आए अगर आपको पसंद है तो यह कुछ ना कुछ ना कुछ गईना कहीं करें 10785 अच्छा अगर आपको यह वीडियो पसंद आई दो लाइक शेर करो कोई सवाल और लेकर को लगकर कोई कोई कैसा का कर दो करो कमेंट बॉक में या तुटेल को करो को आपकर भी सवारा पूचवाया जवाब आपको और अगर आपको ऐसी मज़दार वीडियो से ही आने वाले समय को सब्सक्राइब बेल आइकोन को दबा के वरना आगे वाले जो आगे वीडियो मा बनाऊंगों को सब्सक्राइब करना मत भूलिए